जैन समाज ने जैन तीर्थ सम्मेद शिखर को पर्यटक स्थल घोषित करने पर निकाला मौन जुलूस। जैन तीर्थ सम्मेद शिखर जी को पर्यटन स्थल घोषित करने के विरोध में सकल जैन समाज ने गांधी चौक से कलेक्ट्रेट तक मौन जुलूस निकाला। वहीं कलेक्ट्रेट पहुंचकर एडीएम अनुज कुमार को केंद्रीय मंत्री, पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव के नाम सौंपा ज्ञापन। भूपेंद्र यादव के नाम सौंपा ज्ञापन, जहां ज्ञापन के माध्यम से बताया गया कि झारखंड प्रदेश के गिरिडीह जिले में जैन तीर्थ सम्मेद शिखर जी स्थित है। ये स्थल जहां से 24 जैन तीर्थकरों में से 20 तीर्थकरों ने मोक्ष की प्राप्ति की थी। इसमें पूरे विश्व के जैन समाज की अटूट धार्मिक आस्थाएं जुड़ी हुई हैं। केंद्रीय वन मंत्रालय ने जैन तीर्थ स्थल को वन्य जीव अभ्यारण्य का हिस्सा बताने के साथ ही पर्यावरण पर्यटन की अनुमति प्रदान की है, जिससे तीर्थ स्थल की स्वतंत्र पहचान व पवित्रता नष्ट होने की कगार पर है। सम्मेद शिखर को पर्यटन स्थल घोषित किया जाना बेहद गलत है और जैन समाज इस निर्णय का पुरजोर विरोध करता है। जैन समाज का कहना है, पारसनाथ पर्वतराज सम्मेद शिखर जैन समाज का तीर्थ स्थल है, जहां पूरी सुरक्षा और सावधानी बरतने के साथ ही पवित्रता बनाई जाना आवश्यक है, क्योंकि पवित्र जैन तीर्थकर मोक्ष स्थलों पर जूते चप्पल पहनकर नहीं जाना चाहिए। लेकिन पर्यटन क्षेत्र घोषित किए जाने के बाद लोग यहां कोई सावधानी नहीं बरतेंगे और इससे जैन समाज की भावनाएं आहत होंगी। सरकार के इस फैसले से पूरे जैन समाज में रोष व्याप्त है और देश भर में इस फैसले के खिलाफ सकल जैन समाज प्रदेश प्रदर्शन कर रहा है। सकल जैन समाज प्रदर्शन कर रहा है। हमारा आपसे अनुरोध है कि सम्मेद शिखर जैन तीर्थ की पवित्रता और इसमें निहित समाज की अटूट आस्था को ध्यान में रखते हुए सरकार अपने इस फैसले को बदलने का कष्ट करे। साथ ही सम्मेद शिखर जी को संरक्षित तीर्थ क्षेत्र का दर्जा प्रदान कर आप सर्व संभाव का उदाहरण देंगे, ऐसी हम आशा करते हैं। श्योपुर से संवाददाता गोविंद गर्ग की रिपोर्ट।
की मांग दी गई।
सम्मेद शिखर जी तीर्थ क्षेत्र जो है जैनियों का सबसे पवित्र तीर्थ स्थल है। यहाँ से हमारे 24 भगवानों में से 20 तीर्थंकरों ने मोक्ष की प्राप्ति की थी, लेकिन झारखंड सरकार और केंद्रीय वन पर्यावरण मंत्रालय ने इसे पर्यटन क्षेत्र घोषित कर दिया है, जिससे हमारे तीर्थ क्षेत्र पर तमाम तरह की अशुद्धियाँ होगी और गलत गतिविधियाँ होगी, जिससे जैन समाज में भारी आक्रोश है। हम सब लोग इसका विरोध करते हैं और इसे जैनियों के पवित्र तीर्थ स्थल की गरिमा बनाए रखने की हम सरकार से आशा करते हैं। इसीलिए आज हमने सबने एकत्रित होकर राष्ट्रव्यापी आंदोलन राष्ट्रव्यापी आंदोलन के तहत आज यह ज्ञापन सौंपा है और पूरे देश में जैन समाज आज एक दिवसीय अपना कारोबार बंद करके तीर्थ रक्षा के लिए एकत्रित है।